वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज हम बनाएँगे मंकी कैप। बच्चों के लिए मंकी कैप। इसको हम तीन साल से, दो साल से लेकर सात आठ साल तक के बच्चे को पहना सकते हैं। ये हमारा वो साइज़ है। तो इसको शुरू करने के लिए हमने सबसे पहले क्या डालने हैं? बारह जोड़, सिर्फ़ चौबीस कुंडे। तो हम बारह जोड़ डालेंगे पहले। ये हाथ में धागा लिया और निकाल दिया। ये हम इस तरीके से चौबीस कुंडे डाल लेंगे इसमें, यानी कि बारह जोड़। ये देखिए, हमने क्या किया? ये चौबीस कुंडे डाल लिए। अब हमने सिंपल इसको दो उल्टे, दो सीधे, यानी कि दो अपनी साइड, दो दूसरे की साइड। तो सिंपल हमने ये ऐसे ही बुनने हैं। और इसके लिए हमने बुननी है अपनी टोटल गिनकर छत्तीस सिलाइयाँ। तो हम दो उल्टे, दो सीधे, दोनों तरफ़ से ऐसे ही बुनेंगे। दोनों तरफ़ से हम सेम बुनते चले जाएँगे। और ये हम वर्धमान की पतली ऊन से, जो सिंपल ऊन होती है, उससे बुन रहे हैं। तो इसलिए ये नाप हमारा उसके हिसाब से ही है। तो ये देखिए, ये हम कैसे बुन रहे हैं? दो सीधे, फिर दोबारा से दो उल्टे। ये देखिए। ये देखिए, आपको समझ आ ही रहा होगा कि हम कैसे बना रहे हैं, दो सीधे और दो उल्टे। बस हिसाब हमने इसमें यही रखा है कि हमने इसमें गिनकर, पूरी गिनकर छत्तीस लाइयाँ। ये देखिए, ये हमारा एक कुंडा बच गया था तो हम इसको घटा देंगे क्योंकि ये पच्चीस डल गए होंगे, तो हमने चौबीस ही रखने हैं। ये देखिए, ये हमने लास्ट में यदि ऐसा हो जाता है तो हम इसको आके कम कर सकते हैं। ये दो सीधे दो उल्टे, सीधे पे सीधे उल्टे पे उल्टे, बस हम ऐसे ही बुनते चले जाएँगे। देखिए, सीधे पे सीधे उल्टे पे उल्टे, ऐसे ही हम बुनते चले जाएँगे।
ये देखिए, हमने ये छत्तीस सिलाइयाँ अपनी पूरी कर ली हैं। दो उल्टे, दो सीधे, दोनों साइड से। अब हमने इसमें क्या करना है? हमने छत्तीस सिलाइयाँ किस लिए करी हैं? क्योंकि हमें इसकी दोनों साइड से छत्तीस छत्तीस कुंडे चाहिए। क्योंकि जब हम दोनों साइड से छत्तीस छत्तीस कुंडे उठाएँगे तो हमारे चौबीस और छत्तीस छत्तीस ये मिला के कितने बन जाएँगे? बहत्तर और चौबीस छियानवे। तो ये हमारे नाइन्टी सिक्स कुंडे बन जाएँगे। देखिए, हम इस तरीके से आपको बता रहे हैं कि एक बार इधर से उठाने हैं और एक बार उधर से उठाने हैं। ये हमने टोटल इकट्ठे कर लेने हैं फिर। और इनको उठाना बड़ा ही आसान है। पहले हम इनको एक एक करके आधे कुंडे उठा लेंगे, ऊपर ऊपर वाले। ये जो हमारे ऊपर ऊपर वाले कुंडे हैं, इस तरीके से ये हम उठा लेंगे। और बाद में जब हम इसे बुनेंगे तो हम इसमें से बीच में से भी एक एक और उठा लेंगे बुनते समय, जिससे हमारे पूरे छियानवे कुंडे पूरे हो जाएँगे। ये देखिए, इस तरीके से हमने उठा लिए। अब हम इसको उसी तरीके से सीधे पे सीधे, उल्टे पे उल्टे, देखिए सीधे पे सीधे, उल्टे पे उल्टे, और सारी सिलाई हम फिर से उसी तरह से करते हुए आ जाएँगे टोटल में भी, दो सीधे दो उल्टे। और ये बड़ी ही सुंदर कैप होती है जो बच्चों की पूरी गर्दन तक ढक जाती है इससे, और बच्चे बार-बार उतार भी नहीं पाते क्योंकि वो बिल्कुल उसके गर्दन में फिक्स रहती है। ये देखिए, ये हम यहाँ आ गए। अब हम इस साइड से भी उठा लेंगे उसी तरीके से। इसी तरीके से हमने यहाँ से उठाए। ये देखिए सिंपल, कुछ नहीं करना हमने, बिल्कुल सिंपल ऐसे सिलाई में पिरोते चले जाएँगे साइड के कुंडे। ये देखिए साइड में कौन नोक सी बनी हुई है, वो वाले नोक वाले कुंडे हम उठाते चले जाएँगे। ये मैं आपको सारे इसलिए दिखा रही हूँ ताकि आपको परेशानी ना हो।
ये देखिए, ये हमारे उठ गए उसी तरीके से। अब हमने ये गिन लिए हमारे कितने हैं, तो हमने ये छत्तीस पूरे करने हैं। जितने कम हैं हमने उतने ही और बीच बीच में से उठाते जाना है। तो ये सिलाई उसी तरह से, यदि उल्टों पे खत्म हुई है ना ये हमारी, अब सीधे, दो सीधे, ये देखिए, और दो उल्टे, ये ये देखिए हमने एक कुंडा यहाँ से बीच में से और उठा लिया। हमने पूरे अपने छत्तीस बनाने के लिए इस तरीके से हम बीच बीच में से उठाते जाएँगे। हमें एक सिलाई में थोड़ी परेशानी होएगी, लेकिन उसके बाद हमारी सिलाइयाँ बिल्कुल ठीक चल जाएँगी। ये देखिए, क्योंकि अभी हमने कुंडे उठाए हैं ये, तो वो कुंडे थोड़े टाइट हैं हमारे। ये देखिए, ये देखिए, जहाँ भी हमें गैप दिख रहा है हम वहाँ से कुंडों को उठाते जाएँगे। ये देखिए, ये हमें गैप दिख रहा था, हमने एक यहाँ से ले लिया। ये देखिए, इस तरीके से हम बुनते जा रहे हैं। और हमने इनको साथ साथ गिनते जाना है ताकि हमारे ये ज़्यादा ना हो। हम उतने ही उठाएँगे जितनी हमें ज़रूरत है। ये देखिए, हमारे उनके साथ मिक्स होते जा रहे हैं ना ये ये देखिए उसके साथ होते जा रहे हैं बिल्कुल। तो हम काउंट करके देख लेंगे कि हमारे ये पूरे हुए या नहीं हुए।
ये देखिए, अभी हमारे पूरे नहीं हुए थे तो हमने इसको और उठा लिया है। ये हमारे पूरे हो गए, दो उल्टे दो सीधे। और ऐसे ही इधर से हम पूरी सिलाई बुनते चले जाएँगे अब, दो उल्टे और दो सीधे की। ये देखिए, हम पूरी सिलाई बुनते हुए चले गए थे। और अब हम ये पूरे इसी तरीके से दो उल्टे दो सीधे, दो उल्टे दो सीधे दोनों साइड से जैसे हमने शुरुआत करी थी उसी तरीके से हम बुनते जाएँगे। ये देखिए, ये हमारी सिलाई पूरी हो गई यहाँ पर आके। ये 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 थोड़ा ढीला था तो हमने इसको दोबारा से चक लिया। ये देखिए, ये हमारी सिलाई पूरी हो गई है। बस हमारे वो जो मैंने आपको बताया है क्या करना है अब हमने, बस दो उल्टे दो सीधे पहले की तरह। तो ये हम कम से कम 20 सेंटीमीटर तक इसी तरीके से बुनेंगे, यानी कि एक गिट के आसपास। एक गिट या फिर इंची टेप से नापकर आप इसको 20 सेंटीमीटर भी कर सकते हैं। तो बस हमने अभी इन कुंडों को इसी तरीके से बुनते चले जाना है। ये देखिए, हमारा ये इस तरीके से कुछ रूप ले लेगा ये। इस तरीके से ये हमारे दोनों साइड के कुंडे उठ चुके हैं और ये इकट्ठे हो चुके हैं। इकट्ठे होने के बाद ये अब बुनते चले जाएँगे। और ये देखिए हमने क्या किया, हमने ये 20 सेंटीमीटर जो आपको कहा है सेम उसी तरह दो उल्टे दो सीधे दोनों साइड से ये हमने ये देखिए इस तरीके से ये बुन लिए हैं। हम आपको ये गिट से भी आप नाप सकते हैं। ये देखिए ये गोलाई आ गई इस तरीके से हमने साइड से उठाए थे तो ये हमारी गोलाई बन गई अपने आप ही।
ये देखिए ये देखिए, ये एक गिट से थोड़ा कम है तो हम इसको जरा सा और बुन लेंगे। ये देखिए और ये देखिए, ये स्केल की सहायता से हम नाप के देख रहे हैं, तब भी हमारा ये देखिए थोड़ा कम है। तो हमने कम से कम 20 सेंटीमीटर तक तो बुनना ही बुनना है, ताकि हमारी गर्दन तक हमारी कैप ठीक से आ जाए। तो ये हमें अभी और बुनना है। ये देखिए, अब हम ये बुन चुके हैं सारा, हमारा ये 20 सेंटीमीटर तैयार हो गया है। अब हम आगे क्या करेंगे, अब हमने ये देखना है। तो आगे हमारा थोड़ा सा चेंज है, जो गर्दन की साइड से हमारी फ्रिल बन जाएगी अपने आप ही। और उसके लिए हमने क्या करना है, ये देखिए, हमने शुरू के दो सीधे एज it is दो सीधे, उसके बाद दो उल्टे एज it is. उसके बाद हमने क्या करने हैं अब, अब ये दो सीधे हैं ना हमारे, हमने इनका एक और एक के दो, ये तीन बना लेने, ये तीन बन गए हमारे। और दो उल्टे जो हैं हमारे वो उसी तरह से बुनने हैं हमने, एक, एक और एक दो। फिर हमारे ये तीन है, एक, एक, दो और एक ये तीन। हम हर उसमें बढ़ाते चले जाएँगे एक एक कुंडा। ये देखिए ऐसे ही दो उल्टे और सीधी साइड वाले में दो के तीन कर लेंगे। ये हम इसी तरह से बुनते हुए चले जाएँगे और उल्टी सिलाई हमारी उल्टी, इसमें अब हमने उल्टी सिलाई में ये नहीं है कि दो सीधे दो उल्टे करने, नहीं, उल्टी सिलाई हमने प्लेन उल्टी करनी है। और हमने ये क्या करना है, इसी तरीके से हमने ये जो उनसे दो सीधे के तीन बनाए हैं ना, हम हर सिलाई में उल्टी सिलाई उल्टी और सीधी सिलाई में हर में एक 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 उसी से बढ़ा के हम आठ तक बढ़ा लेंगे। ये हमारी अभी पहली सिलाई चल रही है। ये देखिए, लास्ट में आके फिर हमने दो सीधे और दो उल्टे रखने हैं, हमने इनमें चेंज नहीं करना लास्ट में और शुरू में। उल्टी सिलाई हमने आपको बताया ही है, अब प्लेन बुननी है हमने सिंपल। ये देखिए बिल्कुल प्लेन बुनेंगे हम इसको। ये देखिए हमने ये बुन लिया। अब अगली सिलाई फिर देखिए, वही दो सीधे दो उल्टे। अब हमारे ये कितने बन चुके थे, तीन, तीन बन चुके थे ना। ये देखिए ये तीसरा है ना हमारा, ये चार बन गया। अब तीन के कितने बन गए, चार। पहले तीन बने थे दो के, अब तीन के चार। और फिर उसी तरह से बस हमने दो के तीन, तीन के चार, चार के पाँच, पाँच के छः, छः के सात और सात के आठ। हमने इसी तरह से आठ करने के लिए सिलाइयाँ बुननी है। सेम हम इसी तरह से बुनते जाएँगे, उल्टी सिलाई उल्टी और सीधी सिलाई में बढ़ाते चले जाएँगे। ये देखिए हमारे ये सारे बढ़ चुके हैं, हमने ये पूरे कर लिए हैं। अब हमने क्या करना है इनको, ये देखिए एक बार फिर देखिए, लास्ट में आके हम एक सिलाई आपको और दिखा रहे हैं। ये हमारे कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छ और ये सातवें में हमारे आठ कुंडे बन जाएँगे। ये देखिए ये हम बुनते बुनते हमने ये आठ कुंडे अपने, ये देखिए ऐसे तिरछा सा डिजाइन बन जाएगा हर एक में। तो ये तिरछा सा डिजाइन बन जाएगा, उल्टे हमारे उसी तरह उल्टे चल रहे हैं हर एक जगह पे। ये देखिए बस। अब इसके बाद हमने उल्टी सिलाई करके और इसको कैप को बंद कर देना है, बस। हमारी कैप पूरी हो जाएगी। और उसके बाद हमने देखना है कि हमने उसमें कैसे सिलना है और कैसे उसको क्रोशिया से बनाना है। ये देखिए, ये हमारा पूरा हो गया। अब हम इसको बंद कर देंगे। हम उल्टी सिलाई बुन चुके हैं। अब हमने बंद करने के लिए पहले एक बुनना है, फिर दूसरा बुनना है और पहले वाले को ऊपर से इसके फेंक देना है बाहर। फिर ऐसे ही ये पिछले वाले को ये बाहर फेंक देंगे। बुनते जाएँगे, पिछले वाले को बाहर फेंकते जाएँगे और ये हमारा बंद होता जाएगा। ये देखिए, ये इस तरह से किनारी सी बन जाएगी पूरे पे। ये हमारे बंद हो जाएँगे सारे कुंडे लास्ट तक। ये देखिए, हमने ये सारे बंद कर लिए, ये हमारी चेन सी बन गई है। ये ये देखिए, हमने बंद कर दिया इसको, ये, ये खींच दिया, बंद कर दिया, ये बंद हो गया। अब हम ये देखिए हमारी कैसे ये किनारी सी तैयार हो गई है, जो ये सारी गर्दन पर आएगी, जिससे पूरी गर्दन ढकी जाएगी। अब हमने इसमें क्रोशिए का काम करना है, इसको सुंदरता देने के लिए। आप इस पे सुई धागे की मदद से भी कोई और डिजाइन बना सकते हैं, लेकिन हम इसे क्रोशिए से किनारी बनाएँगे इसकी। और इसको सिलने के लिए हमने थोड़ा सा बस ये हमने उस साइड से इसको तोड़ दिया, क्योंकि हमने जो किनारी बनानी शुरू करनी है हमारा सीधा साइड दूसरा बन रहा था, इसलिए हमने धागे को इधर से शुरू करना है। ये देखिए, ये ये हमने ये क्रोशिया यहाँ से शुरू किया। ये देखिए कैसे, ये एक, दो, तीन, हमने ये तीन बार डालना है और उसमें थोड़ा सी जगह छोड़ के दो का एक कर लेना है, सिंपल। ये देखिए, फिर थोड़ा सा गैप देके, ये देखिए जैसे हम ये कर रहे हैं, तीन डाल ले, थोड़ा सा गैप देके दो का एक, और ऐसे करते हुए हम पूरे वहीं पर जहाँ से शुरू हुए हैं वहाँ तक वापस आ जाएँगे करते करते। तो हमने सारे में तीन, दो का एक सिंपल किनारी करते जाना है। ये देखिए हम ये करते करते पूरी किनारी बुनते हुए आ गए हैं। हमने चारों तरफ सारे में हमारा हाथ अपने आप ही सारे में चला जाएगा और ये किनारी बना देंगे। बस ये हमारी कैप यहाँ पर आके कंप्लीट होती है। अब हमें इसे सिलना कैसे है, बस थोड़ा सा ही सिलना है। देखिए हम ये नीचे की किनारी एक दूसरे के ऊपर रखेंगे, बिल्कुल किनारी के ऊपर किनारी ऐसे एक दूसरे के ऊपर ये रखेंगे इस तरीके से। और हम चार उंगल जितना अपनी, जैसे कि हम बीच में चार उंगल रखते हैं ना, उतना सिल देंगे। ये देखिए हम इसको कैसे सिल रहे हैं, ऐसे एक दूसरे के ऊपर रख के सिंपल चार उंगल जितना, ज्यादा नहीं सिलना हमने क्योंकि बीच का हिस्सा हमारा फेस के लिए रह जाएगा जहाँ से हमने कैप को पिरोना है। और सिंपल हमने कच्चा टांके की तरह हमने इसको सिल दिया, हमें ज़्यादा पक्का करने की इसमें ज़रूरत नहीं है। बस अब हमने सुई को नीचे करके बस इसको बंद कर देना है। और ये हमारी कैप बिल्कुल रेडी है। ये देखिए ये बीच में से हमारा ये बच्चे का फेस आएगा इसमें और ये सिर के ऊपर आएगी और ये पीछे से सारी गर्दन सारी ढकी जाएगी, पीछे से आगे तक ये सारी गर्दन पर आ जाएगी इस तरीके से। ये हमारी कैप बिल्कुल तैयार। ये देखिए। वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।